Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे लोकल ट्रेनों के शेड्यूल के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता था कि अपने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि अगस्त से लोकल ट्रेनें शुरू होने की जो है आसार थे, लेकिन जी हाँ दोस्तों, कल ही जो एक नोटिस आ चुकी है जिसके अंतर्गत बताया गया कि लोकल ट्रेनें अब नहीं चलेंगी। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, लोकल ट्रेनें अब नहीं चलेंगी तीस इकतीस अगस्त तक के लिए। तो जानेंगे इस खबर को। जी हाँ दोस्तों, कौन कौन से लोगों के लिए सफ़र जी हाँ दोस्तों अभी भी जारी रहेगा और किन किन लोगों को जी हाँ दोस्तों मौका दिया गया है, लेकिन सामान्य जनता के लिए यानी आम जनता के लिए अभी भी लोकल ट्रेनें जो है इकतीस अगस्त के लिए बंद की जाएंगी। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि महाराष्ट्र में 31 अगस्त तक के लिए लॉकडाउन को बढ़ा दिया गया है, क्योंकि महाराष्ट्र में 4 लाख से ज़्यादा मामले अभी तक बढ़ चुके हैं कोरोना वायरस को लेके, और यहाँ पर लगातार दिन प्रतिदिन लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है। बात करें पूरे देश में तो एकमात्र मुंबई शहर ऐसा है जहाँ पे कोरोना वायरस के संक्रमण की संख्या 1 लाख के पार पहुंच चुकी है। जी हाँ दोस्तों, और यहाँ पर कोरोना वायरस के समय अगर लोकल ट्रेनों को चालू किया जाए तो किस हद तक ये बीमारी और बढ़ सकती है। बात करें ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार तो बताया जा रहा है पिछले 24 घंटों में भी 1100 से ज़्यादा लोग यहाँ पे संक्रमित पाए गए। और इसी सब के मद्देनज़र सरकार ने बहुत ही बड़ा फैसला लेते हुए देश के तमाम ऐसे राज्य जहाँ पे कोरोना वायरस की वजह से संक्रमण बहुत ज़्यादा है, यानी कि वहाँ पर लोकल ट्रेनें, ज़रूरतमंद सेवा, यानी कि जो जो चीज़ें हैं सिर्फ और सिर्फ ज़रूरतमंद लोगों के लिए ही शुरू की गई है, बाकी आम जनता के लिए अभी भी लॉकडाउन है। जी हाँ दोस्तों, और साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि महाराष्ट्र में इकतीस दिन तक, इकतीस अगस्त तक के लिए लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है, लेकिन अब रात का जो कर्फ्यू था वो खत्म कर दिया गया है, यानी कि अब रात में भी आप थोड़ा सफ़र कर सकते हैं। सबसे अच्छी चीज़ ये कि शॉपिंग कॉम्प्लेक्स अब खुल चुका है। जी हाँ, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स खुल चुके हैं, मॉल्स खुलेंगे, लेकिन वहाँ पे फूड कोर्ट और सिनेमा हॉल बंद रहेंगे। तो बात करें लोकल ट्रेनों में, तो लोकल ट्रेनों में अभी भी कौन-कौन सफ़र कर सकते हैं, तो बैंक के कर्मचारी जो पहले से सफ़र करते आ रहे हैं, साथ ही जी हाँ बीएमसी के कर्मचारी जो बीएमसी कोविड वायरस में काम कर रहे हैं उनके लिए, रेलवे के कर्मचारी जी हाँ वो उनके लिए, और तमाम कोविड वॉरियर्स यानी कोविड योद्धा जिसे हम कहते हैं, उन तमाम लोगों के लिए लोकल ट्रेनें शुरू रहेंगी। लेकिन आम जनता के लिए ये अपडेट आ चुकी है कि लोकल ट्रेनें नहीं शुरू की जाएंगी। तो आपके मन में जो भी डाउट है, जी हाँ दोस्तों, आपको लग रहा था कि अगस्त से स्टार्ट हो जाएगा, जी हाँ हमें भी लग रहा था, सबकी उम्मीदें जी हाँ दोस्तों धरी की धरी रह गई, क्योंकि सरकार ने अनलॉक 3.0 में सब कुछ में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें खोल दी हैं, काफ़ी ज़्यादा रियायतें दी हैं, लेकिन लोकल ट्रेनों को और सिनेमा हॉल्स फिलहाल 31 अगस्त तक के लिए बंद रहे। कॉलेज और स्कूल भी जी हाँ दोस्तों 31 अगस्त के लिए बंद किए गए हैं। सिर्फ वर्चुअल यानी कि ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से ही बच्चों को पढ़ाया जाएगा। अभी तक स्कूल कॉलेज को खोलने की कोई व्यवस्था नहीं की गई है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का जानकारी आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।